Hello ji welcome to my another video. Bad news तो कोई ख़ास नहीं, बल्कि इतनी ही थी कि किकी को इनकी कंपनी में प्रॉपरली जॉब नहीं मिली थी। सो वो उसे एक कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने को कहता है, जहाँ पे वो रिहू नामी एम्प्लॉई को ही कम्पीट करने वाली थी कि जिसका केक सबसे बेस्ट बना, उसी को ही कमर्शलाइज़ किया जाएगा। एंड then अगर वो तुम हुई तो फिर तुम्हारी जॉब का अप्रूवल सबकी तरफ से हो जाएगा। डायरेक्टर साहब ने तो मैनेजर जो कि उनकी वाइफ भी थी, उसे असाबा पर नज़र रखने को कह दिया था। एक्चुअली में उसने रिज़ाइन एंड अदर कंपनी से ही किया था। अब वो अपना प्रॉपर टाइम इसी कंपनी को ही दे के इसे ऊपर तक पहुंचाने वाला था। वापस ऑफिस आके किकी की मुलाकात रिहू से भी हो जाती है। इसने भी उस यंगर लड़की को देख ही लिया था। वेल दोनों ही फिर कंपटीशन की तैयारियों में बिज़ी हो जाती हैं। ऑफिस में एक्सा जोन के प्रेसिडेंट की एंट्री होती है। वो हैरान तो था कि इसने हमारी कंपनी से रिज़ाइन क्यों किया। वेल वो तो अब प्रॉपर तरीके से उन्हें अपनी सेल्फ दिखाना चाहता था कि वो भी किसी से कम नहीं है और ना ही उसकी कंपनी जिसमें लेटली ही उन्होंने इसका ट्रांसफ़र किया था। काम करते वक्त किकी के हैंड पे चोट लग जाती है, तभी रिहू उसे देखने ही आ गई थी। वो इसकी चोट पे मेडिसिन भी लगाती है। एक तरह से कह लो कि वो काफ़ी काइंड किस्म की लड़की है। दिन करीब आते जा रहे थे, मुकाबला भी सख्त होने वाला था। फिर हमें फील होता है कि जैसे मकाटो रिहू एक दूसरे को जानते हैं। बातों ही बातों में इन्होंने असाबा का जिक्र ही छेड़ दिया था। तो फिर हमें फील होता है कि रिहू असाबा की एक्स गर्लफ्रेंड है। दोनों की कोइंसिडेंटली फिर एक रेस्टोरेंट में मुलाकात भी हो गई थी। अब ये मिलके अपनी पुरानी बातों को ही याद करने लग जाते हैं। अब आखिर इनके बीच आखिर ऐसा क्या हुआ था उसके बारे में हमें फ़िलहाल कुछ नहीं बताया गया। वेल इतना ज़रूर नोट करवाया जाता है कि असाबा इससे पैचअप करना चाहता है, पर ये फ़िलहाल उसके लिए रेडी नहीं है। अब जैसे ही असाबा मकाटो को मैसेज करके रेस्टोरेंट आने को बोलता है तो इसकी नज़र थकी हारी कीकी पे पड़ जाती है। अगर उसे कुछ नहीं सोचता तो वो उसे ही लेके इनके पास पहुंच आया था। अब कीकी बॉस के साथ रिहू को देख के सरप्राइज़। वेल इस बात का तो मकाटो को भी नहीं पता था कि इसके साथ रिहू मौजूद है। अब चारों मिलके खाना खाने लग जाते हैं। कीकी जो कि असाबा को पसंद करने लग गई थी, उसे उसका रिहू के साथ इकट्ठे होना अच्छा नहीं लगता। वो तो अब फिर इन्हें यहाँ पे बिठा के ख़ुद तो साइड पे चले जाते हैं। एंड then वो मकाटो से पूछती है कि बॉस के साथ आखिर ये एम्प्लॉय क्या कर रही है। वो कोई ख़ास रिस्पॉन्स नहीं देता। अब वापस आके ये तो ड्रिंक करने का सोचती है और साथ में काफ़ी ज़्यादा वाइन पी भी लेती है। फिर इतनी ज़्यादा टुन हो गई थी कि मकाटो को ही इसे संभालना पड़ गया था। वो चाहती थी कि बॉस मुझे घर ड्रॉप करें, पर वो तो रिहू के साथ ही चला जाता है।
जैसे ही बाद में रिहू यहाँ से जाते हुए रास्ते में उसका हाथ पकड़ती है तो तब ये हैरान, पर जल्दी वो छोड़ भी देती है। मीन उसके दिल में अभी तक इसके लिए फीलिंग्स मौजूद हैं। इधर मकाटो को किकी के साथ देख के उसके फ्रेंड्स तो यही सोचने लगे थे कि शायद ये इसका एक्स बॉयफ्रेंड है, पर वो उन्हें बताता है कि नहीं, ऐसी कोई भी बात नहीं है, मैं उसका कॉलीग हूँ और कुछ नहीं, सो गलत मत समझ लेना। अब उन्होंने इसे खाने पे ही इनवाइट कर लिया था। ये लोग काफ़ी अच्छे होते हैं। साथ ही साथ वो किकी के बारे में भी इसे बताने लगते हैं कि पहले भी आइडल रह चुकी है, पर अपने उस करियर को ये आगे लेके ना जा सकी। अगले दिन जब इसकी मुलाकात असाबा से होती है तो ये उससे पूछ लेता है कि तुम्हारी रिहू से बात बढ़ी या नहीं। वो तो इसे कोई ख़ास रिस्पॉन्स नहीं देता, मीन अभी इनके बीच कुछ भी नहीं हुआ था। अब जैसे ही किकी मकाटो को देखती है तो उससे अपोलोजाइज़ करने लग गई थी कि कल मेरी वजह से तुम ट्रबल में रहे। तो वो कहता है कि अरे कोई बात नहीं। दोनों ने मिल के अपना काम करना स्टार्ट कर दिया था। इतनी लेट तक काम करने से इन्हें कुछ एम्प्लॉयज़ आके रोकते हैं कि यहाँ का ख़र्चा तो तुम लोग बढ़ाते ही जा रहे हो। अब ये फिर उनसे और ज़्यादा टाइम मांग लेती है कि मैं अपना बेस्ट देना चाहती हूँ। उसकी कंपटीशन को लेके एनर्जी देख के वो भी अब थोड़े से शर्मिंदा हो गए थे एंड then उसे प्रॉपरली एक चांस दे देते हैं कि ठीक है, जितना काम करना है तुम कर लो। उसका ये हार्ड वर्क तो असावा भी देख ही चुका था। उसे भी यही यकीन होता है कि शायद किकी ही ये विन करेगी। रिहू भी फ्री होके जाने लगती है, पर ये स्टिल बिज़ी। अब उसकी नज़र असाबा पे पड़ती है जो कि इनके फ्री होने का ही वेट कर रहा था। वो किकी को खाने पे ले जाना चाहता था। आखिर को उसी की बदौलत ही तो एम्प्लॉयज़ में भी कम्पीट करने का जज्बा आया। इसे सोता देख के मकाटो फ़ौरन से ब्लैंकेट लेने चला जाता है। इतने में असाबा इसके लिए खाना लेके पहुंच आया था। एंड then जब वो इसे सोता देखता है तो यहाँ पे स्माइल ही करने लगा था। वो काफ़ी क्यूट लग रही थी। अब जैसे ही मकाटो देखता है कि उससे पहले तो उसने किकी के ऊपर अपना कोट डाल दिया है तो ये बेचारा अपसेट हो जाता है। अगले दिन अपने ऊपर बॉस का कोट ओढ़ा देख के ये तो खुशी हो गई थी कि वाओ बॉस मेरी केयर कर रहे हैं। मैनेजर को भी इसने जज लिस्ट में शामिल कर दिया था। सो सारे एक जगह पे इकट्ठे हो जाते हैं। यहाँ पे अब वोटिंग देने की बारी आती है तो सबको रियू का बनाया केक बहुत ही पसंद आया था। वो खुश के अब उसी का ही आइटम बेकरीज में जाने वाला है। बट किकी अपसेट होके फ़ौरन से वहाँ से चली जाती है। एम्प्लॉय कार्ड भी वो वहीं पे ही रख गई थी। उसे लग रहा था कि बस अब यहीं पे मेरी जॉब का एंड हो गया है। साइड पे जाके फिर बहुत इमोशनल भी हो जाती है कि मैंने इतनी ज़्यादा मेहनत की थी पर कुछ भी फ़ायदा ना हुआ। मकाटो उसे ढूंढने निकल पड़ा था कि आखिर ये लड़की गई तो गई कहाँ। अब मैनेजर कहती है कि वैसे इस लड़की का केक भी बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस था।
इसे भी गिल्ट होने लगता है कि कीकी को मौका ना दिया गया तो ये तो फिर बुरी बात होनी है। दूसरी तरफ हम मकाटो को देखते हैं जो कि कीकी को बहुत सारी कॉल्स करता है, पर वो तो पिक ही नहीं करती। एक एम्प्लॉई आके इसे उसका कोट दे देती है कि कीकी ने मुझे ये आपको देने का कहा था। वेल, इसने तो उसे फिर ढूंढ ही निकाला था और साथ में हिम्मत ना हारने के लिए भी कहता है। उससे वो उसे जितना कंफर्ट कर सकता था करने की पूरी ट्राइयाँ करता है कि लाइफ में अप्स एंड डाउन्स तो आते रहते हैं। वेल, असाबा तो उसे अपना कोट वॉश करके ही लौटाने को कहता है, साथ में जॉब का अप्रूवल भी मौजूद ही था। मीन चाहे वो कंपटीशन हार गई थी पर सबने इसे जॉब देने का डिसाइड कर ही लिया था। इस बात से वो तो फिर बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है कि असाबा ने चलो मुझे कोई तो अपॉर्चुनिटी दी। इन दोनों को साथ में देख के माकोटो दुखी के एक दफ़ा फिर से वो इसके पास आने के लिए काफ़ी लेट हो चुका था और यहाँ पे हमें फील होता है कि जैसे वो इसे पसंद करने लगा है। और इसी के साथ ही ये पार्ट ख़त्म हो जाता है। Thanks for watching.